नमस्कार, मैं professor doctor AMAR NATH PRASAD, department of English, जगदम college छपरा। आज सारण के धरोहर की खोज में हमारी टीम यहाँ आई हुई है। एक बहुत बड़े कवि हुए, हास्य कवि हुए और साधारण कवि नहीं बल्कि सारण के ही धरोहर नहीं बल्कि वो राष्ट्रीय स्तर के धरोहर कह, कह सकते हैं। आ, उनका जन्म, आ, उनका नाम था स्वर्गीय मुँहदुब्बर जी के नाम से जाने जाते थे, लेकिन उनका घर का नाम था राघव मिश्र जी। तो मैं आया हूँ यहाँ जनता बाजार है, सारण जिला के अंतर्गत जनता बाजार ढोरा स्थान प्रसिद्ध मंदिर है, वहाँ से एक किलोमीटर पश्चिम हरपुर ग्राम है। यह सारण जिला के अंतर्गत आता है, लहलादपुर थाना के अंतर्गत आता है और उसी के जन्मभूमि पर मैं आया हूँ। आज उनके जन्मभूमि में कुछ नहीं है और शेष रह गया है कुछ, आप दिखा सकते हैं इधर अवशेष वो घर का है। तो मैं यहाँ आया हूँ और हमारे साथ यहाँ इस गांव के कुछ लोग आए हुए हैं। एक यहाँ पर चौबे जी हैं, बड़े प्रसिद्ध व्यक्ति हैं और जो उनके मुँहदुब्बर जी के एकदम बिल्कुल करीबी थे और हमेशा उनके साथ रहते थे। पहले चौबे जी से परिचय लेने के पहले मैं बता देना चाहता हूँ कि मुँहदुब्बर जी हास्य रस के महान कवि थे। उनके रचनाओं में जितने भी काव्य अलंकार हैं, मतलब कला के धागे में बुनकर उन्होंने बातों को व्यक्त किया है। ऐसा नहीं है कि केवल स्टेटमेंट है, उनका लैंग्वेज स्टेटमेंट है, ऐसा नहीं है। वह जो है काफ़ी मेटाफोरिक है और उसमें उपमा का बहुत सुंदर प्रयोग है। और कई जगह हमने पढ़ा है उनकी रकझक जो है प्रसिद्ध है काव्य रचना है, जिसमें उनका एक जगह व्यंग करते हुए उन्होंने लिखा है, आज के तथाकथित जो नेता लोग हैं उन पर जो है उन्होंने उस ज़माने के हिसाब से उन्होंने लिखा है। आजकल स्थिति बहुत कुछ बदल गई है। तो वो लिखते हैं कि केहू रूसे में बा केहू घूसे में बा। देखिए हास्य रस की कविता है, यहाँ डबल अर्थ है कि रूसे में रूसने में है और रूसे में रूस कंट्री में है, और घूसे माने घुसने में है, और घूसे का मतलब घूस लेने में भी है। देखिए कई डबल अर्थ है। केहू रूसे में बा केहू घूसे में बा, केहू रसगर देख देख चूसे में बा, आ केहू हाउ हाउ बटोरे में बा, आ केहू पूछला पर झकझोरे में बा, आ केहू प्लेन में बा केहू प्लान में बा, केहू दौरा में बा, केहू जापान में बा, केहू कोरिया के मैदान में बा। इस तरह सारे लोग घूम रहे हैं और जनता की फिक्र नहीं है। इस तरह का उनकी बहुत सी रचनाएं व्यंग्यात्मक है और उनकी एक बड़ी अच्छी रचना है कि वो कहते हैं कि खाही भर खा, खाही भर खा जियान मत कर, आ महंगी के सौदा बा एकरा के तू हेमान मत कर। ना खा लो तोप दे लो उहे अरुआ जाला, आ बसिया तू ना खा लो टटका तू ना खा लो उहे नु अरुआ जाला। ना खा लो तोप दे लो उहे अरुआ जाला, आ टटका तू ना खा लो उहे बसिया जाला।
आ सतुआ ई तोहरे, सोहारी ई तोहरे ह, एकरा के तू पिसान मत कर, खाही बर खा जियान मत कर। तो इस तरह की बहुत सी उनकी रचनाएं हैं और ख़ासकर उन्होंने फेमिनिन राइम में, देखिए अंग्रेजी में एक राइम होता है, उस पर जो है ऐसी उन्होंने रचना लिखी है कि लगता है कोई औरत जो है बोल रही है। गांव में औरत की शादी हो गई है, जिसको आजकल फेमिनिज्म कहते हैं और नारीवाद कहते हैं, उस पर उन्होंने वो उस जिस घर में शादी हुई है उस लड़की का, वहाँ पर जो उसके ससुर हैं, सास हैं, वो लोग जो है उसको बहुत प्रताड़ित करते हैं। तो उन्होंने एक लिखा है कि नैहर के माजा ना मिली हो दादा, नैहर के माजा ना मिली हो दादा, धाने धरोहर ये धरती के धाजा, आ नैहर के माजा ना मिली हो दादा। तो इस तरह की कविता है, उनकी बहुत सी कविताएं हैं कि नित्य उठी खेल होखे लइकन के संग में, आ गीत मंगल रोज होखे नया नया ढंग में, आ अंगने के रानी दुअरवे के राजा, आ नैहर के माजा ना मिली हो दादा। तो <clears throat> बहुत सी इस तरह की कलात्मक उनकी रचनाएं हैं और व्यंग से भरी हुई है। मुँहदुब्बर जी की रचनाएं व्यंग से भरी हुई है। उस समय बीड़ी पीने का, सिगरेट पीने का गांव में बहुत चल, चलन था। तो वो जो लिखते हैं कि बीड़ी पीही अनार कली के, आ मजा उठा ली कुंज गली के, आ सेगा साग सम्हारे वाला, आ भूख प्यास के आरे वाला, चार सौ चौवालीस बीड़ी आ पाकिट में तैयार मसाला, आ हित नात के अइले गइले ना चाही पकवान मिठाई, आ मुट्ठा माची सोझा धर दी, आ हाथे हाथे स्वागत कर दी। तो इस तरह के व्यंग्यात्मक शैली में उनकी रचना होती है। तो चलिए उसके बारे में विशेष रूप से जानते हैं। इसी गांव के बगल के रहने वाले चौबे जी हैं, तो काफ़ी शिक्षाविद हैं और काफ़ी अनुसंधानकर्ता भी हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये मुँहदुब्बर जी के साथ रहे हुए हैं, लगभग कई वर्षों तक उनके साथ काव्य सम्मेलन में गए हैं। तो इनसे विशेष रूप से हम जानते हैं मुँहदुब्बर जी के बारे में संक्षेप में। आप सर कृपया बतलाइए, अपना परिचय दीजिए।
चौबे जी से लोग जानते हैं, नाम ऐसे सुरेंद्र राय हुआ। हम गोइयानार गांव और ब्लॉक भगवानपुर, डिस्ट्रिक्ट सिवान होता है।
जी। तो
मुँहदुब्बर जी के साथ 18 वर्षों तक रहने का मौका मिला है और इस एरिया में कोई व्यक्ति नहीं है जो इतने दिनों तक उनके साथ रहा हो।
जी। वाह।
उनकी सबसे पहली कविता, आगे नाथ ना पीछे पगहा, बीच बाजार में नाचे गधा, ये सबसे पहला कविता है।
हम्म। वाह, क्या बात। जी जी जी।
और अंतिम कविता, ह ई महान मुँह दुब्बर के आला कमान, मुँहगर लोग के स्वाभिमान, मुँह दुब्बर के भी स्वाभिमान।
हाँ।
सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जयंती समारोह के आयोजन भई रहे आ मुँहदुब्बर जी के बात हो रहल बा, भोजपुरी कवि के बात हो रहल बा, ऐसे हम भोजपुरी बोल रहल बानी।
हाँ, बोली बोली भोजपुरी में बोलिए। हाँ
खास करके विशेष करके वो सम्मेलन में टाटा में आदित्यपुर में भई रहे।
जी।
ये अंतिम कविता ह जौन कह गनी ह कि ह उ आला कमान, सब जगत के आला कमान, सबकर कमान, हमार स्वाभिमान।
ई वहाँ के अंतिम कविता है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जयंती समारोह में वहाँ के दिले रहनी। एक बाद फिर वहाँ कविता लिखले नहीं की, ई अंतिम कविता है। आ बीच बीच में कविता बा वहाँ हम सुनले रहनी, खास करके जन कि वहाँ बहुत हाईलाइट भई रहे कि हुरपेटा मत मुँह दुबर के है चार सौ बीस के डाली ल।
वाह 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 हाँ।
हुरपेटी मत मुँह दुबर के है चार सौ बीस के डाली ली, ई कविता बहुत हाईलाइट भई रहे। आ एहू से ज़्यादा हाईलाइट भई रहे कि जुग वाली बात रहे, जमात के बात रहे, गहना का पेटी में जूती भी जात रहे, ना रही ई अकिला फुआ तो कैसे बसित ई टोला, सब गतर छोड़ के पहनाओ नकलोला। ई कविता जी के जौन भई रहे, ई कविता बहुत हाईलाइट भई रहे टाटा में।
अच्छा। जी अच्छा चौबे जी एगो हमने के लइकाई में वहाँ एक किताब मैंने पढ़ले रहनी हम मने हमरा कुछ याद बा रकझक वहाँ के प्रसिद्ध किताब ह तो वो हाँ रकझक रकझक तो रकझक में वहाँ के ए, बहुत से कविता उविता सब लिखले बनी, लेकिन ओमे एगो मकई के खेत के जौन वर्णन कइले बनी, आ कि आरी पर बजरा बा जिए के असरा बा, आ अचके में ढुकला पर काता से खतरा बा, आ तुरंत धनहरा तो नरेटी बचा दो, आ ठढ़िया थान के तू काट के हटा दो, आ ढाह ढाह मोचा ढाह, आ किनहु जे बोलस तो उनहु के ढाह ई कविता
पहिलका किताब छपल ई कवितवा के निर्माण हमारे गांव में भई रहे।
हुआ गाँव फिर
सरस्वती पूजा का अवसर पर सरस्वती जी के पूजा करावे खातिर, अष्टजाम के पूजा करावे खातिर हम ही बोला के लिया गए रहनी अपने गांव में।
जी। जी।
वही बीच में एगो वकील साहब हमरा गांव के बाड़े, जौन वकील साहब कहले कि अरे आ गईले, आ गईले, आ गईले, तो वहाँ के कहनी कि का आ गईले, ढाह ढाह मोचा मत ढाह।
हाँ हाँ।
वही जगह से शुरू भइल आ ओकरा बाद ओकरा के वहाँ का बढ़ा चढ़ा करके अपन कविता के रूप दे दहनी।
वाह वाह।
ई वहाँ के हमरे गांव में बनबे कैल।
अच्छा और कोनो विशेष बात वहाँ के बारे में जानते हैं तो बताई।
विशेष बात मुअला का बाद भोजपुरी रत्न के वहाँ का इनाम मिलल, प्राइज मिलल, जौन की भोजपुरी रत्न के ई हम ना बता सकिले चूँकि इनाम लेहल है विभाकर जी,
अच्छा ओ भोजपुरी रत्न। के कहाँ से इनाम मिलल ई? हम्म। हम्म। अच्छा अच्छा।
वहाँ का उ इनाम नहीं मिलल, वो शरीर त्यागला के बाद उ मिलल बा।
अच्छा अच्छा।
आ एकरा बाद का कहे के बाटे, कहानी बहुत बा, समय कम बा, ऐसे ज़्यादा बात ना कह के इतने भर कहेब कि कवि जी का का जानत रहनी ह, रुआ सब सुन के आश्चर्य करब।
हम्म।
मृत संजीवनी विद्या जानने वाले का नाम मुँहदुब्बर कवि था।
हम्म।
जो चैलेंज है कि यहाँ पर मृत संजीवनी विद्या कोई नहीं जानता था, मैंने देखा था। मृत संजीवनी विद्या का उन्होंने प्रयोग किया एक पक्षी पर, और उससे हम अटैच्ड हुए, और अटैचमेंट तो यहाँ तक बढ़ा कि वो सारी संपत्ति हमको दे रहे थे, जिसको मैंने त्याग किया कि मुझे संपत्ति नहीं चाहिए, आप मुझे वो आशीर्वाद दीजिए जो इस संपत्ति से हट करके हो।
हम्म। अच्छा अच्छा। अच्छा, व्यक्ति के रूप में कैसे मैंने वो सब लोगों से मिलते जुलते थे क्या मैंने?
किसी के साथ मिलना जुलना नहीं होता था, किसी से टिकता नहीं था दोस्ती।
अच्छा, हाँ, मतलब साधु संत की तरह थे। यहाँ एक बहुत बड़े संत कवि लक्ष्मी सखी जी हुए हैं, तो उन्होंने लिखा है कि गांव घर छोड़ के बसे नि सरेहू, आ जेमे केहू माया मोह आवे ना केहू। तो इसलिए कवि हृदय था उनका, इसलिए गांव में यहाँ कम मन लगता था। आ यहाँ जनता बाजार पर एक गुमटी में वो रहते थे, उसी जगह वो अपनी काव्य रचना करते थे। तो अब हम लोग देखते हैं यहाँ पर हमारे बीच में एक कवि जी हैं, यहाँ ससना के बहुत प्रसिद्ध है, मैंने कवि हैं और हास्य रस के ये भी कवि हैं और इनका नाम है वीरेंद्र कुमार मिश्र अभय जी। तो उनसे मैं आपको मैं नमस्कार करता हूँ कवि जी, आप कुछ बात बताइए।
मुँहदुब्बर जी तीन जनवरी अस्सी के ई धरती छोड़ दे। एकरा पहिले एक आध जगह वहाँ के सुने के मौका हमरा मिलल बा। साधारण कद काठी, एक दूबर पातर देह, कान पर एगो गमछी आ एगो साधारण पंडित जी के वेशभूषा में रहे वाला मुँहदुब्बर जी रही।
वाह।
देखे में तो बहुत फूहर रही, लेकिन बोली जौन वहाँ के रहे तो साचो कटाह रहे, एमे दू मत नहीं के।
हम्म। जी।
आ वहाँ का जौन रचना कैनी उ रचनो बड़ी कटाह रहे, कालजयी रचना बा।
कालजयी रचना बा सब। जी जी।
हुरपेटा मत मुँहदुबर के है चार सौ बीस के डाली लो, आ है हॉर्लिक्स के छाली लो। ऐसन ऐसन कविता वहाँ के रहे कि जब मंच पर वहाँ का पहुँची तो सारा लोग के एके गो निगाह रहे कि कब मुँहदुब्बर जी कविता सुनाए। जौना घड़ी वहाँ का पुजारी रहनी वो घड़ी कविता लिखी, लेकिन नाम रखाइल मुँहदुबर आ रचना रहे मुँहजब्बर।
हम्म।
एकर एगो
अच्छा, ये अच्छा ये बताइए, रुआ वहाँ के देखले रही?
हम देखले रही, हम वहाँ के कविता सुनले बनी अजनू आ खूब ढंग से सुनले बनी।
अच्छा। ओ। हाँ हाँ।
ओ घड़ी हम बहुत कम लिखत रहनी, लेकिन लिखे के श्रद्धा हमरो में रहे।
जी। जी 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 जी।
तो तीस ज, तीन जनवरी के जब वहाँ के देहांत भइल तो वो है सौ तीन जनवरी अस्सी।
हाँ। तीन जनवरी कब भइल? तीन अस्सी में देहांत भइल।
ना ना तीन नवंबर उनासी।
तीन
उनासी।
ना ना
जनवरी अस्सी।
अच्छा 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 ठीक बा ठीक बा।
रउआ महाराज गलत बोलत तनी हम बोले कर रही ना बोले जो रउआ जौन बुझा तक कहीं।
अच्छा अच्छा इसके बारे में हम लोग एक मिनट, एक इसके बारे में उनके हाँ ठीक ठीक ओके।
हमहू तो रन- भोई जाके बनी नवंबर में मुगल बनी वहाँ का।
इसके बारे में
छड़ी लाल गोरले रामा जी के बाप के बुलावे।
हाँ, ठीक बात रोकी।
गेलै रहो।
ठीक बा, हो सकता कि एमे थोड़ा सा अंतर हो।
हाँ अच्छा अच्छा अच्छा, कहीं ना। अच्छा इसके बारे में हम आपसे आपसे पूछेंगे रुक जाइए हम ना हाँ ठीक।
अब रह गई कि अब रह गई कि जौना मंच पर वहाँ का जाई, हम अखिल भारतीय भोजपुरी साहित्य सम्मेलन के सतवां या आठवां मंच पर वहाँ के देखले बनी।
रुक रुक जाइए क्लिप पे हाँ। हम्म
जितना साहित्यकार लोग रहे, कवि लोग रहे, सब लोग में वहाँ के एगो जौन प्रतिष्ठा रहे उ अपन अलग पहचान रहे, वहाँ के अलग व्यक्तित्व रहे, अलग कृतित्व रहे, आ सबका से हट के वहाँ का रचना करी।
हम्म ओ
सबसे बड़का चीज़ रहे कि एगो बात रहे कि मनस्वी कवि रही, केहू कहे कि ये जी तनी, हाँ तनी कविता हो जाए तो कहस कि ये बेरा ना, ये बेरा तो कविता तरकुल पर बा, तरकुल का गाछ पर बा, ये बेरा कविता आई ना।
हम्म हम्म
कहस कि बुझाता कि यही केहू का कुछ कविता सुन लेवे के बा। तो मनस्वी कवि वहाँ का रही। आ ई रहे कि कवि के जौन एगो आपन पहचान बा उ रहे के चाही। एकरा के वहाँ का जिंदगी भर जोगौनी, वहाँ के व्यक्तित्व। अफसोस एके गो बा कि जितना वहाँ का लिखनी रक झक किताब छपल, जौना के भूमिका सिपाही सिंह श्रीमंत जी लिखले रही। संजोग से हम आ स्वर्गीय भुवनेश्वर भाई दोनों आदमी मिल के सुरेंद्र राय जी चौबे जी के यहाँ से ओकरा के उतार के ले गई रहनी सन। रक झक में वो भूमिका तो ना लिखाई, लेकिन रक झक किताब छपल, जेंग तेंग छपल, अजय जी का प्रेस में उ छपा रहे। तो
वो किताब अभी अवेलेबल बाकी ना?
वो किताब अब का जाने केहू केहू का लगे होई भल है, लेकिन ओकर संख्या भी कम छपा रहे आ आज उ माने उपलब्ध नहीं के, केहू केहू का लगे हो सकता कि हो, लेकिन वहाँ के रचना जौन रहे वो रचना में जौन तेवर रहे शायद अब वही केहू में उ नहीं खे।
हम्म।
आ वो तरह के रचना पढ़े के हमरा नहीं खे मिलल, का जाने केहू का मिलल होके लिखाइल होके, लेकिन हमरा देखे में वो तेवर के रचना वहीं कहीं नहीं खे।
जी। हाँ हाँ। हाँ। हाँ रउआ
ऐसे हम मुँहदुब्बर जी के बहुत बहुत प्रणाम करतानी, बहुत बहुत नमन करतानी, आ भोजपुरी के वह सपूत के बार बार याद करतानी।
हाँ। जी जी। हम्म।
धन्यवाद, जय भारत।
अच्छा ये उनके भतीजा अथी पोता जो है मुँहदुब्बर जी के अभी हैं, क्या आपका नाम है?
धर्मेंद्र कुमार मिश्रा।
आप उनके पोता हैं?
जी।
अच्छा तो आप बता रहे थे अभी जो डेट पर बता रहे थे कि मुँहदुब्बर जी का जन्म अथी मृत्यु कब हुआ था, तो आपको तो ज़्यादा मालूम होगा, आप बताइए कब हुआ था?
हाँ। हाँ। तीन नवंबर उनासी में हुआ था।
हाँ। अच्छा उन्नीस सौ उनासी को।
हाँ।
हाँ ठीक है, ठीक बतौले बनी।
हाँ हाँ। हाँ।
बतौले बानी दही चूड़ा के सीजन रहे अब के धान कटात रहे श्राद्ध में वहाँ के जितना चिउरा लागल अकेले हम अपना यहाँ से देले रहनी।
हाँ हाँ। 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 अच्छा अच्छा।
दही ओघड़ी दू दू गो भैंस लागत रहली सन।
हाँ हाँ।
बहुत लोग कहलस कि कहीं दस कट्ठा बिकाई बाकी बढ़िया से श्राद्ध होई हम के जिंदगी भर कफन पहन के घूमल ओकरा मुअला में ना बिकाई।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। ओ वाह।
ओकर श्राद्ध जौन होई तो सब अकेले हम देखे आ देखनी ना देखनी से बात नहीं है।
अच्छा हाँ। और कुछ रुआ कहे के बा वहाँ के बारे में कुछ जानकारी?
ना उतना हमारा जानकारी नहीं।
अच्छा रुआ जानकारी नहीं है। हाँ तो रउआ माने ए पर विशेष ऐसे हम रुआ से पूछनी है कि संगे संगे रुआ रहल बनी वहाँ के है ना?
अठारह बरिस कहबे कनी अठारह बरिस अगर हितई निमहल बा जवार में घर में केहू से तो हमरे से ना तो नइखे रहल।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। अच्छा चलिए।
आ हम वहाँ के कवि ना मानत रहनी है हमरा खातिर वहाँ के भगवान रहनी।
तो इस हाँ हाँ। जी जी वाह। तो इस तरह की श्रद्धा गांव के लोगों की और उनके रहने वाले लोगों की है मुँहदुब्बर जी कवि के बारे में। और नाम था उनका मुँहदुब्बर नाम से वो कविता लिखते थे। इस तरह राघव मिश्र उनका नाम था, घर का नाम राघव मिश्र था। और वह भोजपुरी भाषा के एक महान हास्य कवि हुए। और वह उनको इनके बारे में यदि कहा जाए कि जैसे कि शेक्सपियर ने लिखा है कि no age cannot wither her nor custom stale her infinite variety. और जॉन कीट्स ने लिखा कि no hungry generation treat thee down, अर्थात कोई भी आने वाली पीढ़ी चाहे कितना ही भूखी क्यों न हो जाए, वह कला रूपी नाइटिंगेल को कभी मार कर खा नहीं सकती। ठीक उसी तरह उनकी रचनाएं हैं और उन रचनाओं को रचनाएं आज भी अमर है और भविष्य में भी अमर रहेगी। ज़रूरत इस बात की है कि उनकी रचना को राष्ट्रीय स्तर पर ले जाने की, उस पर कुछ काम करने की। इस कड़ी में मैं कुछ काम कर भी रहा हूँ। और सारण के धरोहर के क्रम में मैंने बहुत से जो कवि हैं और यहाँ का संत साहित्य है जो भोजपुरी में है, जो बहुत बड़ी धरोहर है, उसको मैं इंग्लिश में भी ट्रांसलेट कर रहा हूँ और उसका हिंदी रूपांतरण भी करने जा रहा हूँ। कुछ को मैंने किया भी है। उसी कड़ी में हम लोग इस गांव में आज आए थे और मुझे बहुत ही खुशी हुई यह जानकर कि उनके बारे में जहाँ भी पूछिए तो वो लोग बहुत ही अच्छे तरीके से उनके बारे में व्याख्या करते हैं। और एक सच्चे इंसान थे, इंसान के रूप में भी बहुत अच्छे थे और कवि के रूप में तो जग जाहिर है वो बहुत महान थे। तो एक बार मैं स्वर्गीय मुँहदुब्बर जी को चरण वंदन नमस्कार करता हूँ। धन्यवाद।